नमस्कार मैं खुशी और आप देख रहे हैं आप पियस समाचार आईए रुख करते हैं आज की बड़ी खबर की ओर इंडिगो के चालिस प्लेन हाईजर करके एक साथ क्रैश करा देंगे दस्वी क्लास के छात्र ने दीदी धमकी कानपूर में पकड़ा गया इंटरनेशनल टेरिस उसमा बिन लादिन ने अमरीका के टावर पर एक विमान तक्रा कर पुरी दुनिया में तहलका मचा दिया था लेकिन उतरप्रदेश के कानपूर में 15 साल का एक छात्र तो उससे भी कई कदम आगे निकल गया उसने विमामन कंपनी इंडिको की एक साथ 40 फ्लाइट को हाईजक करके इस तरह का कारनामा करने की धमकी दे डाली चात्र ने धमकी दी इंडिको के 40 प्ले एक साथ हाईजक करके देश के विई आइपी लाखे में क्रेश करा दिये जाई इस धंकी के बाद इंडिको कंट्रोल रूम से देश के सुरक्षा एजेंसियों को सूचना दी गई पुरे देश की सुरक्षा एजेंसियां एक साथ एक्टिव हो गई जब मुबाइल नंबर का पता लगाया तो पता चला ये नंबर यूपी के कानफूर का है कानफूर की क्राइम ब्रांच के DCP सल्मान ताच को इस मामले की जाच की जिम्मेदारी सौप गई उनकी कई टीमों ने इस नंबर का पता लगाने की कोशिश की तो पता चला कानफूर के सेन पश्चिम पारा थाना इलाके के सुग्रीव नामक व्यक्ति का ये मुबाइल नंबर है इसके बाद पुलिस की टीम वहाँ पहुची और जाच शुरू की तो पुरे मामले का खुलासा हुआ ये खुलासा ऐसा हुआ कि पुलिस के भी होश उड़ गए क्योंकि धमकी देने वाला कोई और नहीं बलकि सुग्रीव का ही 15 वर्षिय बेटा था सुग्रीव मूल रूप से कुशिन अगर के रहने वाले हैं इधर कुछ सालों से कानपूर मेरे कर एक प्राइबिट फैक्टरी में काम करते हैं उनका बेटा हाइ स्कूल का च्छात्र है पुलिस ने जब उनसे पुश्टाच की तो पता चला कि नाबालिक अपने मोबाइल पर इसराइल, हमास और यूखरेन, डूस के यूद अक्सर देखा करता था उसने यूट्यूब पर फलाइट से अमेरिका में हमले करने का वीडियो भी देखा था इसने उसके मन में कई तरह के विचार आये थे, 11 जनवरी को अपने दोस्तों के साथ बैठा था, तब ही उसने गूगल पर सच किया तो इंडिको ए अरलाइंस का कंट्रोल रूम का नमबर मिल गया उसने गूगल पर मिले नमबर पर कॉल कर दिया कि इंडिको के 40 हिमान को हाईजक करके हम देश की वी आईबी लाकों में क्रैश करके हमला करेंगे खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही एक और बड़ी खबर के साथ तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहें RPS समाचार ऐसे ही लेटेस्ट अब्डेट्स के लिए हमारे चैनल RPS समाचार को सब्सक्राइब करें और तुनल्स नोटिफिकेशन पाने के लिए बल आइकन प्रेस करना ना भूले अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर पहुचाएं हमारी वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्षन में जबढ़ें